नमस्कार जारकन समाचार में आप सबों का स्वागत है आए जानते हैं आज की ताजा ख़बरों को इससे पहले आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं क्या है तो बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए ताकि ख़बरों का अपडेट आपको मिलता रहे आए बरते हैं ख़बरों के और सांती पूर्ण तरीके से आपसी सद्भाव में मनाए मोहरम गुमला एस्पी ने लोगों से की अफ़ील गुमला जिला अंतरगात टोटो के मिडिल स्कुल में मोहरम परव को लेकर सांती सिमिति की बैठक भी अधिश्यता एस्पी डोक्टर एहतिसाम बाकरिब ने की टोटो के लोगों ने एस्पी का स्वागत पुस्प गुच दे कर किया एस्पी ने कहा कि मोहरम का परव जैसे मनाती आ रहे हैं वैसे ही सांती पूर्ण तरीके से आपसी सद्भाव के साथ मनाए साथ ही जिला परशासन के गाई लाइज को निभाएं ऐसा गाना ना बजाएं जिससे दूसरे धर्म के लोगों को आहत हो त्योहार में सदिशो को आईडी कार्ड वितरन करने का भी निर्देश दिया गया कोई भी समस्या हो परशासन को बताएं उन्होंने युवाओं को नसे से बचने और पर लेकर गाउ समाज का नाम रोशन करने की अपील भी की निती आयोक की बैठक में सियम हमन स्वरे ने सुखार से निपटने को लेकर जहरकन के लिए मांगा एस पेसल पेकेज जहरकन के सियम हमन स्वरे ने नई दिल्ली में आयोजित निती आयोक के सासी निकाई की बैठक में कहा कि सिचाई सिवधा की कमी के कारण हर तिन चार साल पर जहरकन को सुखार का दन सजिलना पड़ता है इस वर्स भी अभी तक समयन से 50 परतिसत कम वर्सा हुई एवंग 20 परतिसत से भी कम धान रोपनी हो पाई है बरतमान परिशित में राज सुखार की ओर बढ़ रहा है केंद सरकार जहरकन के लिए विसेस पेकेश स्विक्रित करें ताकि सुखार से निप्टा जा सके राज के मतर सिपालकों को मिलेगा के सिसी लोन राज के मतश पालकों को अब मचली कारोबास जुड़े विभीन कारियों के लिए पुन्जी का अभाव नहीं जिलना पड़ेगा राज अस्तरी बेंकर्स सिमिती और किर्सी मंतरा लेद्वारा मतश और पस्वपालकों को किसान क्रेडिट कार्ड रीर्न योजना का लाप देने के लिए आविधन मांगा गया है इसके लिए केल सरकार के निदेश के बाद विशिस सबताहिक अभियान शुरू किया गया है लोगों को बहतर मुनाफ़ा अरजित करने को लेकर इस तरह के प्रियास किये गये है ताकि राज मचली का अत्पादन और विक्री के चेत्र में आतुन निर्भर बन सके राजी के मरवारी कोलेज में ओनलाइन प्लेस्मेंट ड्राइव CSE पत के लिए नौ छात्रों का हुआ है चेन प्लेस्मेंट सेल के माधियम से नविटेक सोल्यूशन प्राइविट लिमिटेट कमपनी में कस्टमर सर्विस एक्जुकेटिव पत के लिए राजी के मरवारी कोलेज से नौ छात्रों का प्लेस्मेंट ड्राइव माधियम से चेन किया गया इसके लिए प्लेस्मेंट सेल के असिस्टेंट कोडिनेटर अनुबहु चक्रवती ने सभी छात्रों को नई शुरुवात के लिए बधाये दी जारकन की बेटी सेलिमा टेटे ने क्या गोल पेनालटी सूट आउट में भारती महिलाओ की टीम ने जिता पदक राष्टर मंडल खेल 2022 में भारती महिलाहो की टीम ने रेवार को काशी पदक के लिए खेले गए मैच में न्यूजिलेंड को पेनालिटी सुट आउट में दो एक से प्राजित कर जित हांसिल किया इस जित में सिम्डेगा की बेटी सेलिमा टेटे की अहम भूमिकार ही मैदानी खेले में दोनों ही टीमें एक-एक गोल की बराबरी पर थी भारती मेलाहो की टीम की ओर से उन्तिस में मिनट में सिम्डेगा की सेलिमा टेटे एक संदार गोल कर टीम को बढ़त दिलाए तीन क्वाटर तक भारत एक जिरो से आगे रहा लेकिन अंतिम क्वाटर में न्यूजलेंड ने बराबरी कर में ढेल की समाप्ती पर दोरों टीम एक एक की बराबरी पर ले आया बाद में इसका नियदधा पिनालिटी सूट आउट में हुआ इस सूट आउट में भारती टीम ने बड़त बनाती वे दू एक से मेज जित कर इतिहास में पहली बार काश पदक पर कबजा जमाते वे 16 वर्षों के बाद राश्ट मंडल खेल में कोई पदक प्राप्त किया आप सूट को बता दू कि इस से पहले 2002 में भारती में लाहो की टीम ने राश्ट मंडल खेल में स्वर्ण पदक और 2006 में रज़त पदक प्राप्त किया था विश्व आदिवासी दिवस धुमदाम सिन्मनेगा राची में निकलेगी सुभा जत्रा फुलचन्द-तिर्की ने कहा विस्व आदिवासी दिवस यानि की नो अगस्त की तैयारी को लेकर कर केंद्री सरनासमिती और अखिल भारती आदिवासी विकास परिशत की बैठक राकी के कसरी परिशत इस्थीद RIT विल्डिंग के केंद्री कर्याले में रेवार को हुई इस बैठक की अधिक्षता केंदरी सरना समिती के केंदरी अधियक्ष फुलचन तिर्की ने की इसमें तीर धनुष ढोल नगारा मांदर के साथ महिला पुरूष प्रमप्रागत वेश भोसा में अलबट एकाचोक से मुरहबादी मैदान तक की सोबायत्रा में सामिल होंगे तिरंगा वितरन लोगों से की अपील राची से बिजेपी सांसा संजेशेड द्वरा रहिवार को अजादी के 75 वेवर्ष पूर होने पर अजादी के अमरित महसों के औसर पर सभी छे विधान सभा के सभी मंदलों में तिरंगा का वितरन क्या गया इस मोके पर सांसा स्री सेट ने कहा कि भारत अजादी की 75 वर्षगाट अमरित महसों के रुप में मना रहा है देश के प्रधान मंत्री नर्र नर्मोदी के आवान पर देश भर में हर घर तिरंगा अभियान चलाय जा रहा है प्रधान मंत्री के आवान पर हम सभी को हर घर में तिरंगा लगाना है। कोई भी घर छुटे नहीं क्योंकि इस मोहिम के जरीए 130 करोर भारत्यों को एक सूत में पिरोना है। जोहार समस्त जार्खन वाशियों की ओर से आपको हर्दीक बधाई और सुपकाम नाए। CBI के विशेश नियाधी स्रेज निकांद पाठक की आदालत ने सनिवार को दोसी रहल वर्मा एं लखन वर्मा को आजिवान करवाज की सजा सुनाई। 30,000 रुपिय का जुर्मा भी लगाया। असुपको बता दू कि 28 जुलाई को उत्तम आनन्द की पहली पुनीतिति के दिन आरुपियों को दोसी करार दिया गया था। देवगर में 14,000 नए पिंसन धारियों का भुकतान जल्द ओनलाइन के गए आविदन। पहली पेंसन की राची का भुकतान लाबुको को क्या जाएगा। परतियक लाबुक को 1,000 रुपिय परतिमा दिये जाएगे। इसमें प्रखंडों के साथ साथ नगर निगम के भी लाबुक हैं जिनोंने राई सरकार के कारिकरम सरकार आपके द्वार के तहट अपना आविदन केम्प में दिया था। जारकन के पावर प्लांटों में कोईला का संकट बेजली उत्पादन पर पढ़ रहा है असर। कोईला की आपूर्ति करना था इसकी तुला में कमपने ने 117,000 तन कोईला की आपूर्ति की है इसमें बिसी सियल ने 80,000 तन के बदले 66,000 तन कोईला की आपूर्ति की देश में 5 अगस तक 1560,000 तन कोईला की आपूर्ति का लक्ष था जबकि 1527,000 तन कोईला की आपूर्ति की गई है जारकन को कोईला उत्पादन के एवाज में दो साल में मिले उन्हें सज्जार करूर जारकन में होरे कोईला उत्पादन से हुए लाब में बिते दो वर्समी राईज को लगबग उन्हें सज्जार करूर रुपे का भुकतान क्या गया है कोईला हुतपादन के मामरे में जारकन देश के अवल राईज में सामिल है जिसका एक निशित परतिशत राईज के विकास के लिए कें सरकार के द्वारा दिया जाता है इसी के तथ विते दो वर्सुमी लगबग 19,000 करोर रुपी का भुकतान जारकन को क्या गया है उक्त आशि की जनकारी केंदरी कोईला मंतरी पला जोशी ने लोगसभा में दी उन्होंने यह जनकारी राची के सांसर संजेशेट के जारकन में कोईला उतपादन और इससे हुए मुनाफ़े और राईज को दिये जारे लाब से सम्मानित पुछे गए सवाल के जवाब में द आदालत ने दोनों पक्षों की दलिने सुनने के बाद फिर से राजी कुमार को 10 अगस तक पुलिस हिरासत में भीज दिया। दिपंकर कुंडू और संजे प्रसासी ने कुलकता पुलिस का पक्ष रखते वे अदालत से कहा कि राजी कुमार की राची इस्तित घर पर और दफ्तर में छापे मारी की गई। पर पी वकिल के घर से मिले दस्ताविच के जर्ये काफी रुपे के लेंदेन का सुराग पुलिस को मिला है। आप सबक बता दू कि राजी कुमार ने एक बेवसाई को बलेक मैल कर 50 लाख रुपे लेने के आरूप में कुलकता पुलिस ने गरपतार क्या था। सराइकला सदर हस्पिताल में 30 लाख रुपे से बनेगा करोना जांच लेब। कुरोना संकरमीत मरीजों के स्वाइब सेंपल का आर्टी पिसियार जाज के लिए अब एमजियम हस्पिताल पर निर्भर रहना नहीं पड़ेगा। अब सराइकला सदर हस्पिताल में ही जांस सम्भा होगी, इसके लिए सदर हस्पिताल में RTCR LAB का निर्मान कराया जा रहा है, सम्भवत अगस्त के अंतिम सब्ता तक सुरू हो जाएगा, सदर हस्पिताल में RTCR LAB बनाने पर लगबग 30 लाँ रुपे खरच करने की योजना है इसकी नुविदा प्रक्रियापुरी हो गई है जल्दी इस पर कायरी शुरू होगा इस समन्द में स्वील सर्जन डॉक्टर विजय कुमार ने बताया कि आर्टिपिसियार लेप के बन जाने से कोरोना की जास सदर हस्पिताल में हो सकेगी दोस्तो अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं क्या है तो प्रेस चैनल को सस्क्राइब कर बेल एकन को प्रेस कर दिजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे इसके साथ ही आज की खबरों में बस इतना ही हमें दीजे इजाजत नमस्कार